Hello friends, welcome to modern classes. देखिए आज हम लोग जो सीखने वाले हैं इसमें आपके द्वारा जो पूछा गया प्रश्न है उसके विषय में जानने वाले हैं और उसमें जनरली जो पूछा गया है वह Average का प्रश्न पूछा गया है और बहुत बढ़िया प्रश्न पूछा गया है। तो चलिए दोस्तों हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पर यदि आप नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करके लेटेस्ट नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, क्रिकेटरों के एक समूह का औसत स्कोर बयालीस था, एक नया खिलाड़ी शामिल होता है और समूह के सदस्यों की औसत का 250 परसेंट स्कोर करता है। उसके बाद बताया जा रहा है कि परिणाम स्वरूप समग्र औसतों में 30 परसेंट की वृद्धि हो जाती है। नया खिलाड़ी शामिल होने से पहले समूह में कितने खिलाड़ी थे इसके विषय में पूछा जा रहा है, यानी कि क्रिकेटरों की संख्या क्या थी इसके विषय में पूछा जा रहा है। सबसे पहला थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए, जो भी कुछ बताया गया उसको हम लोग लिख लेते हैं। सबसे पहले इसमें सबसे पहले जो स्कोर था वो क्या था, बयालीस था। उसके जस्ट बाद बताया क्या जा रहा है कि जो नया खिलाड़ी आता है वह क्या स्कोर करता है भाई, 250 परसेंट स्कोर करता है। इसका मतलब पहले यदि लोग 100 परसेंट स्कोर कर लिए थे तो वह क्या किया, 250 परसेंट स्कोर किया, ऐसा कहा जा रहा है। 250 परसेंट स्कोर किया, इसका अर्थ क्या है कि कितना स्कोर ज़्यादा किया भाई, तो 150 परसेंट स्कोर ज़्यादा किया, ऐसा कहा गया। अब थोड़ा समझिएगा, इसके जस्ट बाद क्या बताया जा रहा है, हमसे कहा जा रहा है कि इसके आने से यानी अपना स्कोर आया तो बनाया, बनाने के बाद क्या हुआ, तीस परसेंट स्कोर बढ़ गया। क्या हुआ, तीस परसेंट स्कोर बढ़ गया, औसत स्कोर तीस परसेंट बढ़ा, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जितने भी लोग होंगे सबको क्या किया होगा, तीस तीस परसेंट जमा किया होगा। हालांकि देखिए बेसिक कॉन्सेप्ट में हम ये सब बता चुके हैं कि कैसे वह बढ़ता है कैसे घटता है, नहीं आप जानते हैं तो अब हम उसके विषय में कुछ नहीं कहें, क्योंकि आपको सबसे पहले आई बटन पर जाकर या हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आपको Average का वीडियो देखना पड़ेगा, तभी आप समझ पाइएगा इस चीज़ को, नहीं तो यह बहुत लंबा सवाल हो सकता है। देखिए यहाँ जो 150 परसेंट है, तीस तीस परसेंट यदि बांटा गया हो सबको तो कितना कितना कितने लोगों को बांटा गया होगा भाई, तो तीस से आप डिवाइड करके देख सकते हैं तो पाँच लोगों को बांटा गया होगा। कितना, पाँच लोगों को, यानी तीस तीस परसेंट पाँच लोगों को बांटा गया होगा, तब जाकर वह क्या हुआ होगा, वह वृद्धि हुआ होगा तीस परसेंट। इस बात को थोड़ा सा फिर से हम रिपीट करते हैं। हम यह कह रहे हैं कि पहले जितने भी लोग थे वो अपना जो भी अपना स्कोर किए होंगे, लेकिन उनका Average यदि हंड्रेड परसेंट है तो यह मान के चला जाता है कि सभी लोग क्या किए होंगे, hundred percent hundred percent hundred percent hundred percent सब लोग अपना स्कोर किए होंगे। इसके आने से यानी जो नेक्स्ट लड़का आ रहा है वह नया लड़का आ रहा है, तो उस नए लड़के के आने से सब लोग में तीस तीस परसेंट की वृद्धि हो गई। इसका मतलब वह नया लड़का आया तो अपना स्कोर जो भी बनाया उस स्कोर को ही डिवाइड किया, तो तीस तीस परसेंट बांटा भाई, तो वह पाँच लोगों में बांटा। कितना लोगों में, पाँच लोगों में बांटा। जब पाँच लोगों में बांटा तो सबको क्या हो गया, एक सौ तीस तीस परसेंट करके हो गया। क्या हो गया, एक सौ तीस तीस परसेंट सबको हो गया। अब यहाँ आपको यह समझना, ये तो लॉजिक से सवाल है, क्योंकि हम Average को इस प्रकार से डिजाइन किए हैं अपने वीडियो में कि आप बहुत सारे क्वेश्चन को बिना कलम चलाए भी बना सकते हैं। जैसे इसमें देखिए कि पाँच लड़कों को यह बांटा होगा क्या, तीस तीस परसेंट, तो इसका अर्थ है कि इसमें पूछा क्या जा रहा है भाई, इसमें पूछा जा रहा है कि नया खिलाड़ी होने से पहले समूह में कितने लोग थे। तो जब तीस तीस परसेंट सब लोग को बांट रहा है भाई, तो अपने को भी तो तीस परसेंट दिया होगा, तो पाँच लोगों में बांटा गया तो इसका मतलब एक अपने है, तो अब कितने लोग बचे गए, चार लोग। तो नहीं उस समूह में कितने संख्या है, तो चार संख्या है। हालांकि हमारा पूरा प्रयास रहता है कि आपको इस ढंग से बताएं कि आप बिना कलम चलाए भी क्वेश्चन को सोच के बना सकें।
तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। बोला जा रहा है कि ग्यारह पारियों के बाद एक बल्लेबाज का प्रति पारी औसत जो स्कोर है वह बावन है। तेरह पारियों के बाद औसत बढ़कर चौवन हो जाता है। और उसके बाद बताया जा रहा है कि यदि बल्लेबाज ने तेरहवीं पारी में पिछली पारी की अपेक्षा यानी सोलह रन अधिक बनाया है तो उसने बारहवीं पारी में कितने रन बनाए हैं, इसके विषय में पूछा जा रहा है। थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। जैसे क्या कहा जा रहा है, यहाँ कहा जा रहा है कि ग्यारह पारियों में क्या बताया गया है, बावन स्कोर बनाया गया है, लेकिन बारहवीं तेरहवीं दो पारी खेला गया, बारहवीं और तेरहवीं इन दो पारियों को खेला गया तो जो औसत स्कोर है वह क्या बन गया, चौवन हो गया। इसका मतलब यह भी चौवन हो गया और यह भी चौवन हो गया और यह भी क्या हो गया, चौवन, यानी ग्यारहों पारी में चौवन चौवन सबको हो गया। औसत का मतलब क्या होता है, सभी के पास वही चीज़ अवेलेबल है, इसका मतलब ये होता है। तो जब तेरहवीं पारी बारहवीं पारी दोनों को शामिल किया गया तो क्या हो गया, टोटल चौवन चौवन हो गया, यानी सारी पारियों का औसत रन क्या हो गया, चौवन हो गया, ऐसा कहा जा रहा है। अब आपको समझना है कि अब बावन से चौवन हुआ तो कितना का विकास हुआ, ग्यारह पारियों में बावन था और ग्यारह पारियों में चौवन हो गया, तो इसका मतलब दो गुणे ग्यारह का वृद्धि हुआ, इसका मतलब बाईस का वृद्धि हुआ। क्या हुआ, बाईस का वृद्धि हुआ। आखिर बाईस आया कहाँ से भाई, तो आया है हमारी ग्यारह और बारहवां जो ग्यारहवां और बारहवां जो पारी है ना, इसी पारी में से यह बाईस गया है। यदि जब बाईस गया है तो इसका मतलब रियल में ग्यारह और बारह का योग क्या होगा भाई, तो यहाँ से एक सौ आठ हो रहा है और बाईस वाला पार्ट भी ऐड कर दीजिए, यहाँ से क्या हो गया टोटल एक सौ तीस हो गया। यहाँ तक बात क्लियर है। इसका मतलब कि बावनवा सॉरी बारहवां और तेरहवां इन दो पारियों को मिलाकर टोटल हमारे पास एक सौ तीस रन प्राप्त हुए हैं। अब क्या कहा जा रहा है, कहा जा रहा है कि जो बारहवां पारी से तेरहवां पारी है ना वह सोलह अधिक है। तब हम ऐसा काम कर लेते हैं कि सोलह को इसमें से माइनस कर देते हैं। चलिए सोलह को जब ही माइनस करेंगे तो क्या होगा, एक सौ चौदह होगा। क्या होगा, एक सौ चौदह होगा। और एक सौ चौदह को दो भाग में बांट देते हैं तो संतावन संतावन हो जाएगा। क्या किए हैं इस बात को आप नहीं समझेंगे, थोड़ा समझाने का प्रयास करते हैं। क्या कहा जा रहा है, हमसे कहा जा रहा है कि जो तेरहवां पारी है ना, बारहवां से सोलह अधिक है। जब सोलह अधिक है तेरहवां, तो तेरहवां में से सोलह को हम माइनस कर देते हैं तो ये दोनों संख्या बराबर हो जाएगी क्या, बारहवां और तेरहवां पारियों का जो रन है। जैसे हम कह रहे हैं कि सात है एक एक नौ है, इन दोनों को बराबर करना है। ये हम देख रहे हैं कि दो अधिक है, जब दो अधिक है तो इस दो को हम लोग माइनस कर देंगे इस संख्या में से, तो हम कह सकते हैं कि सात सात जब दोनों बराबर हो सकता है। यहाँ तक क्लियर है। जस्ट वही काम हम यहाँ कर रहे हैं कि टोटल का योग क्या है, एक सौ तीस है। एक सौ तीस में से यदि हम सोलह को माइनस कर लेते हैं तो अब दोनों संख्या बराबर बराबर मात्रा में हो गई। अब क्या हो गई, अब दोनों संख्या बराबर बराबर मात्रा में हो गई। तो एक सौ चौदह हुआ, एक सौ चौदह में दोनों संख्या को हम बराबर बराबर मात्रा में रख लिए। जो बड़ा संख्या हो गया यानी तेरहवां संख्या सोलह अधिक है, तो इसमें जो वही सोलह जो घटाए थे वह क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो यहाँ से सोलह ऐड करके इसमें हम कह सकते हैं कि हमारा नेक्स्ट यानी कि तेरहवां पारी का रन होगा, आई वाला हमारा क्या होगा, बारहवां पारी का रन, रन होगा। यहाँ तक क्लियर है। यानी बारहवां पारी में कितना रन बनाया गया होगा भाई, संतावन रन। आशा करते हैं इस बात को समझेंगे। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों वैसा ही कुछ क्वेश्चन एक और है, थोड़ा सा देखने का प्रयास कीजिएगा। बोला जा रहा है कि बारह पारियों के बाद एक बल्लेबाज का प्रति पारी औसत स्कोर पचपन था और चौदह पारियों के बाद उसका औसत स्कोर साठ हो गया। और बताया जा रहा है कि यदि बल्लेबाज ने चौदहवीं पारी में पिछली पारी की अपेक्षा बीस रन अधिक बनाए हैं तो उसने तेरहवीं पारी में कितने रन बनाए थे, यही आपको बताना है। जैसे इसमें कहा जा रहा है क्या, बारह पारियों का औसत रन, बारह पारियों का जो औसत रन है वह क्या बताया जा रहा है भाई, पचपन बताया जा रहा है। और उसके बाद चौदह यानी तेरह और चौदह पारी खेला गया तो इस पीरियड में जो औसत रन बन गया क्या बन गया भाई, साठ बन गया। क्या बन गया, साठ, जैसे कि साठ कर देते हैं हम लोग, तो इसका मतलब यह भी क्या हो गया, साठ हो गया। तो ये दोनों साठ रहा होगा ना, यानी तेरह भी साठ और ये चौदह वाला पार्ट भी क्या हो गया, साठ हो गया। और कितने का विकास हुआ है, पचपन से भैया, तो पचपन से पाँच का विकास हुआ है कितने पारियों में, बारह पारियों में। तो बारह पारियों में बारह पाँचे कितना हो जाएगा, साठ, यानी कितना हुआ, साठ का विकास हुआ। इन दोनों को हम ऐड करेंगे, क्या करेंगे, एक सौ बीस हो जाएगा। अब एक सौ बीस तो क्या है, इसका खुद का नंबर है, यही लोग नहीं इसको साठ एक्स्ट्रा दिए हैं तो पचपन से साठ हो गए हैं, इन लोग का भी स्कोर सोच पा रहे हैं ना। तो ये वाला साठ को हम लोग इसमें यहाँ ला के ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ए इसको हम लोग ऐसे कर लेते हैं एक सौ अस्सी। अब आपको समझना है कि एक सौ अस्सी हो गया, तेरह वाला से चौदह क्या है, बीस अधिक है, इस बीस को हम लोग माइनस कर लेते हैं। जब ही बीस को माइनस करेंगे तो हो जाएगा एक सौ साठ, और एक सौ साठ को दो भाग में बांट देंगे, क्योंकि दोनों संख्या अब तो बराबर हो गया ना, एक्स्ट्रा पार्ट को हम लोग निकाल दिए तो जो ज़्यादा मात्रा में था, तो इस तरह से क्या हो जाएगा, अस्सी अस्सी हो जाएगा। आपसे क्या पूछा जा रहा है भैया, आपसे पूछा जा रहा है कि तेरहवां पाली क्या था, तो तेरहवां पाली एक सौ ये केवल अस्सी हो जाएगा। यदि चौदहवां पारी के विषय में कहता तो इसमें आके ऐड हो जाता, प्लस बीस कर देते। इस प्रकार हम कहते कि हमारा अगला पारी क्या हो जाएगा, यानी चौदहवां पारी सौ हो जाएगा। लेकिन हमसे क्या पूछा जा रहा है, हमसे पूछा जा रहा है तेरहवां पारी, तेरहवां पारी क्या हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ वैसा ही है। देखिए यह बोला जा रहा है कि दस पारियों के बाद किसी बल्लेबाज का प्रति पारी औसत स्कोर बावन था और बोला जाए कि बारह पारियों के बाद आ, उसमें स्कोर जो है वह क्या हो गया, बढ़कर तो चौवन हो गया है। बोला जा रहा है कि यदि बल्लेबाज ने पिछली एक पारी की तुलना में बारहवीं पारी है वह क्या है, सोलह रन अधिक है, तब बताया जा रहा है कि आ, तो ग्यारहवीं पारी का रन क्या था। यानी कुल मिलाकर हम इसमें बारह पारियों के विषय में बताया गया है, स्टार्टिंग में दस पारियों के विषय में बताया गया, दस पारियों के विषय में क्या बताया गया अभी, औसत बारह था और ग्यारह और बारह दो खेला गया, तो ग्यारह बारह कब आया, तो आया तो हो गया चौवन, चौवन का मतलब ये भी चौवन और ये भी चौवन हो गया। अब चौवन में देखिए तो ये भी लोग तो चौवन हो गया ना, इसका मतलब ये भी चौवन हो गया। अब थोड़ा समझना है आपको कि बावन से चौवन हो गया, दो बढ़ा कितना में, दस में, तो दस दुना के कितना बढ़ा भैया, बीस बढ़ा। यहाँ तक तो क्लियर है। जस्ट इसके बाद आपको समझना है ये वाला पार्ट कि 120 तो बढ़, सॉरी 20 तो बढ़ गया और ये दोनों के द्वारा ही तो दिया गया होगा, इसका इन दोनों को जोड़ें तो 108 होता है। इस पार्ट को हम लोग ऐड कर देते हैं तो क्या हो जाता है, बीस को जोड़ते हैं तो बीस आठ अट्ठाईस यानी एक सौ अट्ठाईस हो जाता है। इसके बाद क्या बताया जा रहा है कि ग्यारहवां से बारहवां वाला पारी क्या है, सोलह रन अधिक है, तो सोलह रन को हम लोग घटा देते हैं यहाँ से। क्यों सोलह रन घटा रहे हैं बार बार भैया, इसलिए घटा रहे हैं कि ये दोनों हो जाएँ बराबर। सोलह घटाएंगे तो यहाँ हो जाएगा आठ, यहाँ से सॉरी दो एक और एक हो जाएगा, एक सौ बारह, एक सौ बारह को दो भाग में एक सौ क्या हो जाएगा, सॉरी छप्पन छप्पन हो जाएगा। हमारा एक ग्यारहवां पारी हो जाएगा, बारहवां पारी यदि हमसे पूछता तो क्या करते, इस सोलह को ला के यहाँ ऐड कर देते। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। पांच लोगों के औसत समूह में पहले तीन का और अंतिम दो का जो औसत है वह बताया जा रहा है कि नौ अनुपात सात है और बोला जा रहा है कि यदि उनकी आयु का औसत अंतर बारह हो तो पाँच लोगों की औसत आयु कितनी है? ध्यान से समझिएगा इसमें क्या कहा जा रहा है, थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। जैसे बोला जा रहा है कि टोटल पाँच लोग हैं, कितने? पाँच लोग, और इसमें स्टार्टिंग तीन लोग हैं और उसके बाद लास्ट का दो लोग हैं। तो तीन लोग और दो लोग, इन लोग का अनुपात क्या है भाई? तो नौ अनुपात सात बताया जा रहा है। और हमसे क्या कहा जा रहा है कि इनके आयु का अनुपात तो नौ अनुपात सात है, लेकिन इनके आयुओं का औसत जो अंतर है वह क्या बताया जा रहा है? बारह बताया जा रहा है। और यहाँ हम देख पा रहे हैं कि इनका अंतर क्या है, यहाँ से दो अनुपात हमें पता चल रहा है। इन दोनों का बीच का अंतर क्या है? दो अनुपात। और दो अनुपात का वैल्यू हमें क्या बताया जा रहा है? तो दो अनुपात का वैल्यू हमें बताया जा रहा है बारह। तो एक अनुपात का वैल्यू क्या हो जाएगा? छः हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए यदि तब रियल में देखा जाए कि तीन लोगों का औसत क्या है भाई, चार, ए, दो लोगों का औसत क्या है, तो छः नवा चौवन क्या करेंगे, इसमें छः से मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें भी छः से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि एक अनुपात का वैल्यू तो अभी निकालना है अच्छा है ना, तो नौ अनुपात है तो छः नवा चौवन हो गए, ये छः सत्ते बयालीस हो गए। अब ध्यान से देखिएगा, ये वाला पार्ट तीन लोगों के लिए है, इसलिए तीन लोगों का योग क्या होगा? देखिए Average के विषय में जानते होंगे, Average के विषय में क्या होगा, योग बटा में क्या होता है, योग बटा में संख्या होता है ना, संख्या। चलिए योग बटा में जब संख्या है तो हम योग यदि ज्ञात करना हो तो Average में संख्या से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा ना, हालांकि बेसिक में हम बता चुके हैं। तो हमारा Average ए है, हम मल्टीप्लाई करेंगे संख्या से तो संख्या तीन है तो तीन से मल्टीप्लाई करना होगा, ये दो संख्या है तो इसमें दो से मल्टीप्लाई करना होगा। यदि हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, तीन चौके बारह, दो हो जाएगा, कैरी हो जाएगा एक, तीन पाँच पंद्रह, पंद्रह एक सोलह हो जाएगा। जस्ट इसके बाद इसको करेंगे तो क्या हो जाएगा, चौरासी। इन दोनों को क्या करेंगे हम जोड़ेंगे तो ये तीन लोगों का योग, यह दो लोगों का योग, कुल मिलाकर हो गया पाँच लोगों का योग। जब पाँच लोगों का योग कीजिएगा तो क्या हो जाएगा भाई, चार और दो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, आठ छः चौदह के चार हासिल एक, एक एक क्या हो जाएगा दो। अब देखिए औसत निकालने के लिए आप जानते हैं ना कि योग बटा में संख्या होता है तो टोटल पाँचों का योग हो, अब संख्या से भाग दे देंगे तो पाँच से भाग देंगे, पाँच चौके के बीच पाँच नौ के क्या हो जाएगा पैंतालीस हो जाएगा, और उसके बाद दशमलव बैठाएंगे, पाँच दूना के दस हो जाएगा, उनचास दशमलव दो हो गया। थोड़ा हम लोग फास्ट बता रहे हैं इसलिए क्योंकि हम इसके विषय में अच्छी तरह से जानते हैं, यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। चालीस छात्रों की एक कक्षा में लड़का और लड़कियों का जो अनुपात है वह सात अनुपात तीन बताया जा रहा है। लड़कों के औसत अंक है वह पैंसठ बताया जा रहा है और लड़कियों का औसत अंक बहत्तर बताया जा रहा है। और पूछा जाए कि पूरी कक्षा का औसत अंक क्या, अंक क्या है, तो बहुत आसान है क्वेश्चन। देखिए इसमें कहा जा रहा है कि लड़का है और लड़की है और इसका अनुपात क्या है, सात अनुपात तीन है। और हमसे क्या कहा जा रहा है भाई, हमसे कहा जा रहा है कि जो लड़कों का है वह पैंसठ है और उसके बाद क्या है, ये ध्यान दीजिएगा, यह क्या है, संख्या है, यह क्या है, Average है। बस यही बात ध्यान दीजिएगा, पैंसठ है और क्या बताया जा रहा है, बहत्तर, यानी कि लड़कियों क्या है, बहत्तर है। अब आप थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा, यदि सात और तीन के अनुपात में इनकी संख्या है तो इनका योग क्या होगा भाई, संख्या में Average से मल्टीप्लाई करेंगे तो योग निकल जाएगा। तो सात पाँच कितना हो जाएगा भाई, पैंतीस पाँच तीन, सात छः के बयालीस, बयालीस तीन पैंतालीस। और उसके जस्ट बाद इसका देखें हम तो क्या हो जाएगा, तीन दूना के छः और तीन सात इक्कीस, इन दोनों को जोड़ेंगे तो सभी लड़के लड़कियों का क्या हो जाएगा, योग प्राप्त हो जाएगा। जोड़िए तो छः और पाँच क्या हो जाएगा, ग्यारह, एक एक पाँच छः एक सात हो जाएगा, उसके बाद चार और दो क्या हो जाएगा छः, यानी छः सौ इकहत्तर हुआ हमें। छः सौ इकहत्तर कितना लोगों का है भाई, तो ये सात और तीन यानी टोटल दस लोगों का है। बहुत आसान है। अब दस से भाग दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, योग बटा में क्या हो जाएगा, ये सब पूरा योग है ना, इसको हम कह सकते हैं कि यहाँ से हम Average निकाल सकते हैं। बस इसको दस से मल्टीप्लाई डिवाइड कीजिएगा तो सिक्सटी सेवन पॉइंट वन हो जाएगा आपका आंसर। समझ पा रहे हैं? चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। एक व्यक्ति का खर्च फरवरी और मार्च के महीने में पचास हज़ार रुपये बढ़ जाता है। यदि जनवरी का उसका खर्च पचास हज़ार है तो उसका जनवरी से मार्च तक का औसत ज्ञात कीजिए। देखिए यह भी आसान क्वेश्चन है, थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। कह रहा है यहाँ कि फरवरी में और मार्च में दोनों महीना में क्या हो रहा है, पचास पचास हज़ार ऐसे करके बढ़ रहा है। बस पचास पचास हज़ार आपको बढ़ रहा है तो इसको आपको नोट करना है। क्या स्टार्टिंग में जनवरी में जो रहा है वो क्या रहा है, पचास हज़ार रहा है, यह भी बात हमें बताया जा रहा है पचास हज़ार। फिर फरवरी में यदि देखा जाए तो क्या है, पचास हज़ार बढ़ गया तो इसका मतलब एक लाख हो गया, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, ठीक है। मार्च में देखा गया तो फिर से पचास हज़ार बढ़ रहा है, इसका मतलब कि डेढ़ लाख हो गया, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, यानी एक लाख पचास हज़ार हो गया। यहाँ तक क्लियर है। जब ऐसा हो रहा है तो आप इसका माध्यक सॉरी इसका माध्य निकाल दीजिए, अर्थात औसत निकाल दीजिए। औसत क्या होता है, मतलब दो संख्याओं के बीच की संख्या होती है ना, जैसे कि देखिए ऐसा थोड़ा आपको समझना है औसत क्या होता है। औसत मतलब से एक दो तीन चार पाँच ऐसे है तो हम कहते हैं कि तीन को औसत मानते हैं कि नहीं। हालांकि आप मतलब ये जान चुके हैं कि जो लगातार नंबर दिया है तो उसका औसत किस प्रकार से निकालते हैं। बीच की जो संख्या होती है वही लगातार नंबर में आ, हमारा क्या हो जाता है, औसत हो जाता है। या एपी में कोई संख्या दिया होता है तब भी उसका बीच वाला जो संख्या होता है वही हमारा क्या होता है, औसत होता है। जैसे सबको यदि जोड़िएगा तो पाँच चार नौ, नौ तीन बारह, बारह तेरह चौदह हो जाएगा, एक बाद पंद्रह, पंद्रह में यदि पाँच से भाग दीजिएगा तो तीन आएगा। ये बात तो जानते हैं ना कि कोई भी लगातार नंबर है जो कि सेम डिफरेंट पर अवेलेबल हो, डिफरेंट में समान अंतर पर अवेलेबल हो, तो उनके बीच की जो संख्या होती है वही क्या होता है, हमारा औसत होता है। इस प्रकार से इन तीनों का औसत क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, क्योंकि अब पचास पचास हज़ार के डिफरेंट पर और मतलब उपस्थित है। या आप तीनों को जोड़ भी दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, एक लाख यहाँ है और ये डेढ़ लाख है, यहाँ से जोड़िएगा तो टोटल कितना हो जाएगा, टोटल तीन लाख हो जाएगा। और तीन लाख में जब हम तीन से भाग देंगे क्योंकि तीन महीना है तो हमारा क्या हो जाएगा, एक लाख आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। पहले पचास प्राकृतिक संख्याओं का मध्यमान अर्थात औसत ज्ञात कीजिए, यानी स्टार्टिंग से लेकर पचास तक, क्योंकि प्राकृतिक संख्या क्या कहते हैं, जो प्राकृतिक संख्या होता है गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। हम आपको बता चुके हैं हालांकि कि एक से लेकर एक दो तीन चार पाँच कोई संख्या है तो इसमें जो हमारा औसत होगा वो क्या होगा, बीच वाली संख्या होगी। तो बीच वाली संख्या को निकालने के लिए क्या क्या तरीका हो सकता है भैया, थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिएगा। बाहर वाला और अंदर वाला, सबसे पहले इस बात को ध्यान दीजिए कि बीच वाली संख्या जैसे कि इसके जस्ट बगल में दो है और तीन है, सॉरी दो है और चार है, तो दो और चार को भी हम ऐड करेंगे, दो प्लस चार को, अब फिर भाग दे देंगे दो से, तो चार दो छः और छः के बटा में करेंगे तो तीन हमारा आ जाएगा। पहला तरीका हो सकता है। और दूसरा तरीका क्या हो सकता है, हम एक और पाँच को भी ऐड करें, तो भी हम दो से ऐसे करके भाग देंगे तो भी हमारा क्या हो जाएगा, तीन आ जा सकता है। यानी बीच की संख्या को निकालने के लिए स्टार्टिंग वाला नंबर और अंतिम वाला नंबर को ऐड करके यदि हम निकालते हैं तो हमारा बीच वाला संख्या निकल जाएगा, और बीच वाला संख्या ही लगातार नंबर का औसत होता है। तो एक से लेकर पचास तक हमारी संख्या है, तो आप सोच सकते हैं कि एक से लेकर पचास, जैसे एक दो तीन चार, जब चार संख्या है तो इसके बीच में कौन सा संख्या आएगा सर, तो हमें पता ही नहीं है। तो बीच का दो नंबर उठाइए, तो जब दो नंबर उठाएगा तो तीन दो पाँच और पाँच बटा में दो करेंगे तो ढाई हो जाएगा, यानी दो पॉइंट पाँच। और इसके बीच में एक नंबर आएगा कि नहीं, दो पॉइंट पाँच, या हम इसको इसको ऐड कर देंगे तो, तो भी पाँच आएगा, और पाँच बटा में दो करेंगे तो क्या हो जाएगा ढाई, यानी बीच में ही दो पॉइंट पाँच आएगा। जस्ट इसी बातों को ध्यान में रख के हम इसका यदि काम करें तो एक प्लस पचास करेंगे तो क्या हो जाएगा इक्यावन, समझिएगा हम क्या कह रहे हैं, पचास प्लस एक करेंगे तो क्या हो जाएगा इक्यावन, और इक्यावन बटा में जब दो करेंगे तो क्या हो जाएगा छब सॉरी पच्चीस दशमलव पाँच हो जाएगा। समझ पा रहे हैं, नहीं पच्चीस दशमलव पाँच ही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और गजब का इसका लैंग्वेज, थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। पच्चीस अंकों की एक परीक्षा में तीन छात्रों ने जो परीक्षा दिया उसमें प्राप्तांक प्राप्त किया है उसका माध्य सोलह है, यानी तीन छात्रों का जो औसत अंक प्राप्त किए हैं वो क्या है सोलह है। और बताया जा रहा है कि दो नए छात्र उसमें उपस्थित हो जाते हैं तो जो उनका औसत अंक है वह क्या हो जा रहा है उन्नीस हो जा रहा है। और कह रहा है कि जो नया छात्र है तो दूसरे नए छात्रों से कम से कम अंक प्राप्त करता है, तो कम से कम अंक कितने प्राप्त करने होंगे उसको कि टोटल जो हमारा एवरेज नंबर हो क्या हो उन्नीस हो। थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। सबसे पहले तीन लड़के हैं, पहला देखिए एक दो और तीन, ऐसे तीन लड़के हैं और इन तीनों का क्या है भाई औसत पहले क्या बताया जा रहा है सोलह है। क्या है सोलह है, इन तीनों का औसत सोलह है। और जो परीक्षा में जो हमारा परीक्षा पेपर है वो परीक्षा का जो पेपर है वो मैक्सिमम पच्चीस मार्क्स का है। क्या है मतलब पच्चीस नंबर कोई लड़का उसमें ला सकता है क्योंकि पच्चीस नंबर का ही पेपर है। क्लियर। जब दो लड़के नए आते हैं तो यह जो हमारा क्या है मतलब पेपर में जो औसत रन हो जा रहा है दो लड़कों को आने से वह उन्नीस हो जा रहा है। इसका मतलब तीनों को उन्नीस दिया गया, मतलब उन्नीस होने के लिए कहा गया, जैसे समझिएगा तीनों का अब उन्नीस हो गया, प्लस में दो लोग और आए हैं चौथा और पांचवा, ये लोग भी क्या हैं ये दोनों भी अपना उन्नीस हो गए। जब दोनों उन्नीस हो गए तो उन्नीस गुणे दो हो जाएगा ना टोटल अड़तीस हो गए। क्या हम कह रहे हैं समझने का प्रयास कीजिएगा। स्टार्टिंग के तीन लोग हैं वह सोलह हैं, समझ लीजिए इनका औसत, इसका मतलब सोलह सोलह तीनों लोग हैं। दो लोग जब आए इसमें अपना परीक्षा वगैरह दिए तो ये लोग भी अपना नंबर लाए और नंबर लाने के बाद क्या हो गए टोटल का जो एवरेज हो गया वह क्या हो गया उन्नीस हो गया। इसका मतलब कि पाँचों के पास उन्नीस हो गया, तो दो लोगों के पास उन्नीस हुआ तो अड़तीस हो गया, और इन लोगों के पास जब उन्नीस हुआ तो ये भी उन्नीस, ये भी उन्नीस और ये भी उन्नीस, यानी तीनों लोग में तीन दिन का विकास हुआ ना, क्योंकि सोलह से तीन अधिक तीनों लोग हुए। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि तीनों में तीन का वृद्धि हुआ तो तीन तिले के नौ का वृद्धि हुआ।
यह नौ का वृद्धि कहाँ से भैया मिला, तो जो दो लोग नया आए हैं उन्हीं के द्वारा मिला होगा, तो इन दोनों को आप जोड़िएगा तो क्या हो जाएगा सैंतालीस। इसका अर्थ है कि ये दोनों लोग मिलकर अपना सैंतालीस मार्क्स लाए हैं और कह रहा है हमसे कि जो नया लड़का आया है दूसरे के अपेक्षा कम से कम नंबर लाना चाहता है तो कितना लाएगा। तो इसके लिए यदि आप देखिए तो सैंतालीस में मान लीजिए कि हमारा जो पांचवा लड़का है, पांचवा नंबर का, हो सकता है कि सैंतालीसों नंबर या टोटल आया है तो चौथा होगा वह क्या ला सकता है, चौथा वाला लड़का केवल जीरो लाएगा तो भी काम बन सकता है, लेकिन हमसे एक सबसे पहले बाउंडिंग दे दिया है कि वह पेपर केवल पच्चीस मार्क्स का है। इसका मतलब कि जो हमारा चौथा लड़का है, थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा, चौथा है और ये पांचवा है। जो पांचवा लड़का है वह क्या किया है, पच्चीस में पच्चीस नंबर यदि पूरा ला दिया है तो सैंतालीस नंबर लाना ही था ये दोनों लोग को मिलकर, पच्चीस यदि ए ला दिया तो ये कितना लाएगा तो हो जाएगा भाई, तो पच्चीस दस पैंतीस, दस पैंतालीस यानी बीस दो बाईस, क्या होगा बाईस नंबर ए लाएगा और पच्चीस नंबर ए लाएगा। क्वेश्चन बहुत आसान है लेकिन इसमें कॉन्सेप्ट गजब का दिया है। तो चलिए दोस्तों आज का जो सेशन है हम यही लास्ट करते हैं। उम्मीद करते हैं कि जो भी कुछ हम इस वीडियो में बताए हैं आपको समझ में आया होगा। यदि ऐसा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।